दो ब्रोक्रिजिस जो हम ट्रैक कर रहे हैं दीवीज लैब पे दोनों नहीं ही कुछ ज़ादा चेंजिस नहीं किया है टार्गेट को लेके हाला कि जेफ्रीज ने शेयर को डाउंग्रेट करके होल कर दिया है गोल्मेन का लक्षय है अठावन सो चालीस रुपए उनका मानना यह है कि जो API बिजनेस में हमने दिक्कते देखी हैं इस क्वार्टर में उसके कारण हमने रिजल्ट में मिस देखा है हाला कि जिसे साबसे कमपनी की इंवेंटरी थी वो कहीने कहीं कम हुई है हाई बेस से तो शायद आपको दूसरी दिमाई के नतीजे थोड़े वीग दिखे हैं लेकिन आगे चलते हुए जो margin performance है और जो कमपनी की growth performance है उससे शायद आपको बैतरीन नतीजे आते हुए दिखाई देए जेफरी इसका मानना ये है कि जो overall basis पे Pfizer की दू-तीन drugs जो COVID को लेके आ रही है उससे डीज के लिए काफी अच्छी opportunity बन सकती है हालां कि जिसे साबसे valuations है उससे साबसे shares इनको थोड़े महेंगे लगते हैं और इसी डिए उनका target है stock पे 560 रुपे का सबस आईशर मोटर्स का सवाल है बहुती बड़ी अनरतीजे company ने पोश्ट किये है margin front पे और इसी लिए काफी सारे brokerages ने यहाँ अपने target price बढ़ा दिये है UBS का लक्ष है 2930 रुपे इनका कहना यह है कि chip shortage का कोई बड़ा आसर कमप्ती पे नहीं देखने को मिला गया आगे जाते हुए और इसी लिए यहाँ इनका एक preference आता हुआ दिखाई दे रहा है JP Morgan ने अपना target बढ़ा के 2450 रुपे कर दिया है Credit Suisse का एक target सबसे जादा माना दाता है street पे वो लगबग 3300 रुपे के आसपास है और Jeffries की जो buy rating है उसका target है 3250 रुपे Jeffries का कहना यह है कि जो multiple two-wheeler recovery के levers हैं और जिस हिसाब से production में improvement हमको देख रहा है खास करके truck business में तो वो काफी सरानिया है आईशर मोटर्स के लिए और इसलिए यहां most brokerages ने अपना view और rating maintain रखा है बहुत बढ़िया upgrades SBI पर आते हुए दिखेंगे कुछ ही समय में वो आपको graphics पर चलते हुए दिखेंगे साड़े 500, 600, 625 के लक्षे कई जानेमानी brokerages से आते हुए नतीजों के बाद फिलहाल स्टॉक सुस्तार आए आधा प्रतिशत पीछे 530 पर बताए पोजिशनली नवंबर की expiry में आपको कैसा लगता है SBI क्योंकि जो main event था नतीजों का वो कल over होता हुआ तो शेल जी SBI के हमारा fundamentally और technically दोनों ही टिक्स जो हमने दिवाली के लिए निकाली उसमें हमारा buy view है दोनों साइट से और हम SBI में मान के चल रहे हैं positionally इसमें जो target दिखते हैं नवंबर सीरीज की बात करें तो 580 से 610 तक के upside हमें लगता है नवंबर सीरीज में आते वे दिख सकती है तो बिल्कुल SBI को यहां पर buy करना है stock में यहां पर stock loss जो रखना है positional basis पे वो होगा करीब 505 के आस पास यह रनीती आपके सामने फिलहाल आती हुई दिख रही है झाल आते है झाल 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 झाल